Hello everyone, welcome to all of you. This is Anju Maurya और आज की क्लास में हम एक बेहतरीन टॉपिक लेकर आए हैं जिसका नाम है पीईएम। पीईएम का मतलब है protein energy malnutrition. Protein energy malnutrition का मतलब यह है कि बच्चों में प्रोटीन की डेफिशिएंसी से होने वाले क्या डिसऑर्डर्स होते हैं, जिसको हम दो सेक्शन में देखेंगे, एक Marasmus और एक Kwashiorkor. Marasmus और Kwashiorkor में क्या डिफरेंसेस हैं और क्या सिमिलैरिटीज हैं, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। एक्चुअली Marasmus हो या Kwashiorkor हो, दोनों ही प्रोटीन की कमी से होने वाला डिसऑर्डर होता है। लेकिन अगर हम बात Marasmus की करते हैं तो Marasmus में प्रोटीन के साथ-साथ बिल्कुल न्यूट्रिशन ही नहीं मिल रहा है उस बच्चे को, मतलब ना प्रोटीन मिल रहा है, ना कार्बोहाइड्रेट मिल रहा है, ना, अ, फैट मिल रहा है, मतलब किसी भी तरीके की कैलोरी भी नहीं मिल रही है, किसी भी तरीके की एनर्जी ही नहीं मिल रही है, तो इसको हम लोग Marasmus के नाम से जानते हैं। तो देखिए, और Kwashiorkor में क्या होता है, केवल और केवल प्रोटीन नहीं मिल रहा है, मतलब आप कह सकते हैं कि प्रोटीन नहीं मिल रहा है, बाकी सारी चीजें मिल रही होती हैं, तो इसको हम लोग Kwashiorkor कहते हैं। अब हम वन बाय वन इन सारे डिस-, अ, डिफरेंसेस के बारे में डिस्कस करेंगे। Marasmus में देखिए, Marasmus जो छोटे बच्चे होते हैं, एक साल से छोटे बच्चे, तीन महीने से लेके बाकी एक साल से छोटे बच्चों में Marasmus होने के चांसेस होते हैं। और जो Kwashiorkor है, देखिए Kwashiorkor हम किशोर से याद करते हैं, किशोर मतलब थोड़ा बड़ा, ठीक है, तो एक साल से बड़े बच्चों में Kwashiorkor होता है। दूसरी चीज जो Marasmus है, due to deficiency of protein and calories, calories मतलब एनर्जी ही नहीं मिल रही है, मतलब भूखमरी एक तरीके से, बहुत गरीबी है, उस बच्चे को प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिल पा रहा है, ना प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फैट, किसी भी तरीके की एनर्जी नहीं मिल रही, तो प्रोटीन के साथ-साथ और भी चीजें उस बच्चे को नहीं मिल रही हैं। जबकि Kwashiorkor में due to deficiency of only protein, मतलब ऐसे बच्चे जिनको अर्ली मतलब मदर जो ब्रेस्ट मिल्क नहीं मिल पा रहा होता है, तो उनको मदर क्या है खाने पे रख देती हैं, ठीक है, तो उनको और, और भी आप कह सकते हैं गरीबी की वजह से उनको, अ, प्रो-, जो प्रोटीन्स दालें वगैरह नहीं मिल पा रही हैं, तो वो बस चावल खा रहा है, रोटी खा रहा है, प्रोटीन कहीं से उनको मिल ही नहीं रहा, ना मदर मिल्क से मिल रहा है, ना फिर दालों से मिल रहा है, तो प्रोटीन की कमी हो जाती है उनकी बॉडी में। देखो ऐसे जो बच्चे होते हैं, Marasmus वाले जो बच्चे होते हैं, वो बिल्कुल इमेसिएटेड होते हैं, पतली सूखी हड्डी के जैसे, मतलब आप कह सकते हैं उनकी रिब्स दिखती हैं, पसलियां दिखती हैं। इनमें चाइल्ड थोड़ा रिब्स तो रिब्स नॉर्मल होती है, रिब्स नॉर्मल, लेकिन चाइल्ड उनके, उनका जो edema हो जाता है, पेट स्वेल कर जाता है, ओबेसी, ओबिसिटी का शिकार हो जाते हैं, ठीक है। देखो अगर ऐसे बच्चे को जो Marasmus वाले हैं वो वोरेशियस फीडर है, उनको कहीं खाना मिला तो वो बहुत ज्यादा वोरेशियस मतलब एक्सेस फीडर, ज्यादा खाते हैं, जबकि इनका पुअर एपेटाइट होता है, पुअर एपेटाइट होता है Kwashiorkor वाले बच्चे का। हम Marasmus में देखते हैं सब क्यूटेनियस फैट लॉस हो जाता है। सब क्यूटेनियस फैट लॉस होने का मतलब ये है कि उनके जो स्किन के नीचे के जो फैट डिपॉजिट होते हैं या स्टोर्ड होते हैं या प्रिजर्व होते, होते हैं वो भी खत्म हो जाते हैं धीरे धीरे, क्योंकि भाई फैट कहाँ से रहेगा बॉडी में, कहीं, कहीं से भी कार्बोहाइड्रेट ग्लूकोज ये सब जा ही नहीं रहा है, तो फैट टूट के वो भी खत्म हो जाता है। जबकि Kwashiorkor वाले बच्चे में सब क्यूटेनियस फैट स्टिल प्रेजेंट अभी रहता है। edema एब्सेंट होता है इसमें, लेकिन इसमें edema, edema मतलब स्वेलिंग एक तरीके से। ये अलर्ट होते हैं लेकिन बड़े चिड़चिड़े होते हैं, इरिटेबल होते हैं Marasmus वाले बच्चे, जबकि ये जो Kwashiorkor वाले बच्चे हैं ये लेथार्जिक होते हैं, बड़े आलसी होते हैं। इनमें सीवियर muscle wasting, मसल बहुत मतलब एक तरीके से muscle wasting होने लगती है, मसल की थिनिंग होने लगती है। यहाँ माइल्ड muscle wasting होता है। और जो Marasmus के बच्चे हैं, child suffering from marasmus need adequate amount of protein, fat and carbohydrate. इनको प्रोटीन, फैट, कार्बोहाइड्रेट सब कुछ चाहिए अगर इनको क्योर करना है तो। जबकि जो Kwashiorkor वाले बच्चे हैं, suffering from, child suffering from kwashiorkor need adequate amount of proteins, क्योंकि इनको और चीजें मिल रही होती हैं। तो हम इस तरीके से आज हमने पीईएम का कॉन्सेप्ट समझा, आ, जिसको हम लोग प्रोटीन एनर्जी malnutrition के नाम से जानते हैं। आ, अच्छा, हमने एक चीज आपको वीडियो में बताने कहा था, फैकल्टेटिव और आ, आ, दूसरा हमने कहा था फैकल्टेटिव और कॉन्स्टिट्यूटिव, इसके बारे में, तो आ, इस, इसका वीडियो भी हम आपको बना देंगे, फैकल्टेटिव हेट्रोक्रोमेटिन और कॉन्स्टिट्यूटिव हेट्रोक्रोमेटिन, तो हम इसका भी वीडियो बनाएंगे। बाकी आप लोग जो है इसको अपनी नोटबुक में नोट कर लीजिए। आप किसी भी स्टेट के बायोलॉजी के स्टूडेंट हैं और किसी भी तरीके की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, टीचिंग एग्जामिनेशन, एंट्रेंस एग्जामिनेशन और किसी भी तरीके के टेस्ट सीरीज से जुड़ना चाहते हैं, तो आप हमारे हेल्पलाइन नंबर पर बात कर लीजिए और हमसे ज्वाइन हो जाइए। ओके, बाय बाय सभी को, ऑल द बेस्ट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।